आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप अपने फोन में प्ले स्टोर से वर्टसाप डाउनलोड कर रहे हैं और आपके फोन में वर्टसाप डाउनलोड नहीं हो रहा है डाउनलोड करने पर आपको शो होता है Can't Install, WhatsApp, Messenger तो इसे ठीक कैसे करें तो इसके लिए Play Store से बाहर आईए उसके बाद अपने फोन की Settings ओपन करिए Settings ओपन करने के बाद नीचे आईए नीचे आकर यहाँ पे Apps आएगा Apps पे किलिक करिए उसके बाद उपर आएगा Manage Apps तो Manage Apps पे किलिक करिए यह Manage Apps आपके फोन में App Manager या फिर App Management नाम से हो सकता है तो इसे ओपन करने के बाद आपके फोन के सारे आप यहाँ पर आ रहे हैं तो यहाँ पर आने के बाद नीचे स्क्रोल करिए नीचे आकर यहाँ पर आएगा Play Store कुछ इस तरीके से तो Google Play Store आएगा इस पर किलिक करिए इसके बाद ऐसा पेज आपके सामने आएगा अब यहाँ पर आने के बाद नीचे फोर्ड से Stop आएगा इस पर किलिक करिए उसके बाद UK करिए ऊपर Storage पर किलिक करिए यह Storage अगर आपके फोन में नहीं है तो ये storage usage के नाम से हो सकता है तो इस पे click करने के बाद नीचे clear data पे click करिए उसके बाद clear all data पे click करिए यहाँ पे ok करिए इसका data clear करने के बाद back आईए यहाँ से back आने के बाद अब अपने phone को एक बार बंद करके चालू करिए यानि कि फोन को reboot करिए उसके बाद अब अपने फोन में प्ले स्टोर open करिए और चेक करिए WhatsApp आपके फोन में अब डाउनलोड हो रहा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं कोई problem show नहीं हो रही है तो कुछ इस तरीके से अपनी ये problem ठीक करें जो कि आपको WhatsApp डाउनलोड करने पर आ रही है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें